नमस्कार दोस्तों मैं मुकीश आपका फिर से स्वागत करता हूँ सूर संग्दम में दोस्तों आज का भजन है तू प्यार का सागर है इसके बारे हम बताने की आउशकता नहीं है आप जानते हैं इसको बजाने के लिए दोस्तों हम जो सूर यूज करेंगे तार सब्तक में ये रे तक जाएगा और मंदर सब्तक में एक सूर नीचे तार सब्तक में एक सूर उपर किस प्रकार से है देखिए शुरुवात इसकी रे से होती है फिर दुबारा जब रेपेट होता है तो सा से होता है इस चीज के उपर तोड़ा सा फोकस करना है तू प्यारे का सागरे है तू देखो सारे तू प्यारे का सागरे है इसमें क्या हो रहा है समझ दिए रे गारे सारे सानी सानी रे सारे गारे सारे सानी सानी रे तू प्यारे का सागरे है तू प्यारे का सागरे है तू प्यारे का सागरे है अगली लाइन तेरी एक बूंदे के प्यासे हम क्या हुआ इसमें सारे गामा पाधा पामा पामा गामा सारे गामा पाधा करके फिर धासे पामा करके पामा गामा सारे गामा पाधा पा पामा फिर पामा गामा सारे गामा पाधा पामा पामा गामा तेरी एक बूंदे के प्यासे हम ये दो बार होता है तेरी एक बूंद के प्यासे हम कारे साम तू प्यारे का सागरे है है सारे कारे सारे सानी सा अंत्रा अंत्रे की शुरुवत पासे है और यह सा तर जाएगा उससे पहले एक चीज और देख लेना इसमें क्या है कि हम लोग जैसे कि एक सुरिय धा है और एक रे तो हम इसको अलग-अलग अगर बजाते कैसे धारे एक तरीका तो यह है और एक मैं इसको ऐसे कहूँ धारे धारे एक कर्व के जैसा हुआ है धा से रे के कर्व के जैसा आया है तो इसको हम मींड कहते हैं यह चीज इसमें काम आएगी ध्यान रखेगा शुरुआत है इसमें पा से सीधा सा जाएंगे और एक चीज ध्यान रखना इसमें एक यह कॉर्ड मा धा और सा तो यह यूज करके और फिर माधा सा साधा मा में आएगे माधा सा या साधा मा ऐसे आएगे तो थोड़ा सा इजी रहेगा ओ घायले मने का पा साधा मा गायले मने का पागल पंची पादा निधा पा घायले मन का पागल पंची उड़ने को बेकरार उड़ने को बेकरार इसमें क्या हुआ पा से मैं सीधा सा पे गया फिर यह साधा मा कोड को ध्यान रखते हुए धा सामा आया फिर उसके बाद के पादा निधा पा घायले मने का पागल पंची फिर उड़ने को बेकरार गामा धा गामा धापाधा को ठहरा देख लिए ना गामा धापाधा तो ये क्या है? थोड़ा पापे ठहरा और धापे भी ठहरा हूँ और फिर यह रे धासे रे और गामा नीधापा अप ऐसे कर सकते हैं कि एक ऐसे तीर बन रहा है और एक ऐसे तीर बन रहा है यानि रेगामा नीधापा देखें बिल्कुल आराम से ओ खायले मने का वागल पंजी उड़ने को बेकरार उड़ने को बेकरार ठीक है वापस समझें क्योंकि ये बैठ गया तो फिर सारी अंतरा एक जाए चलती है दो ये अंतरा है इसके अंदर मैं पा से गया सीधा सा सा से फिर मैं कोड के हिसाब से आया सा धामा फिर पादा नी धापा किया फिर उसके बाद में मैं पा से सीधा आया ये गामा धापा धा ठीक है और धा से फिर सीधा मैंने बताई मींड यहां से रे गामा नी धापा वापस देखे एक बार हो पा सा फिर सा से मैं साधा मा कॉड में आया फिर पाधा नीधा पा फिर उसके बाद में मैं यहां से आया सीधा गापर गामा धापा धाकिया और उसके बाद में मैं यहां से सीधा मेंड लिया रे पर रे गामा नीधापा अब आप मैच करना मैं बिल्कुल स्लो बजाता हूँ खायले मने का पागल पंची गुड़ने को बेकरार गुड़ने को बेकरार ठीक है पंक है को मले आँख है धुंदली जाना है सागर्पा फिर यहां मैंने क्या किया था मागा वो गामा धापा धा किया था तो इसमें मागा धापा तो है धा की बजाय क्या किया इसमें इस धाको यह लिया है लेकिन रेसा नहीं करके लिया है यहनि रेसा और फिर धाको लिया है रेसा को और शामिल करने है, पाके बाद धापे ही जाना था, बात वापस समझे है, गा, मा, धापा, धा, तो गा, मा, धापा, धा करना है, लेकिन इसमें second time जब repeat होता है, अगली लाय में, तो गा, मा, धापा, धा की बजाए, धा को direct ने लेकरके, धा के बीच में ये दो सुर गुशा लिये ठीक है न एक तरीके से टच वाले कह सकते हैं कि पाके बाद सिरा रे सा धा और फिर वही मेंड फिर वही मेंड बोई पैटन है ठीक है बस इसमें दो सुर का ये टच लिया है एक तरीके से ये कह सकते हैं ओ, पंक है कोमल, आख, पंक है कोमल, आख है धुंदली, जाना है सागर पार, जाना है सागर पार, और फिर इसमें ये नहीं किया, रेगारे साग, ये कर दिया, बस डिफ्रेंस यही है, दोनों लाइनों को एक बार और देखिए, सेम अंत्रा है, और फिर अपना काम हो जाता है, पूरा, खायल मने का, पागल पंची, उड़ने को बेकरार, उड़ने को बेकरार, पंख है कोमल, आख है दुंदली, जाना है सागरपार, जाना है सागरपार, बस फिर वही पैटन आ जाएगा, अब तु ही इसे समझानी रे, सारे गारे सारे सानी सा, राहे भूले थे कहां से हम, तु प्यारे का सागर है, तु प्यारे का सागर है, तैयार करें दोस्तों, कोई दिक्कत हो, तो कमेंट करें, लाइक भी करें, और अच्छा लगा हो, तो प्लीज आप लाइक जुरूर करें, और चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं कहा है तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें ठैंक यू